Congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने ब्रिटेन में कांग्रेस कार्यकर्ताओं की पार्टी सुप्रीमो सोनिया गांधी से बात कराई। फोन पर हुई बातचीत में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने पार्टी कार्यकर्ताओं से सबसे पुराने दल को सत्ता में वापस लाने के लिए कड़ी मेहनत करने का आह्वान किया। लंदन की यात्रा कर रहे राहुल गांधी ने इंडिया ओवरसीज कांग्रेस ब्रिटेन के सदस्यों के साथ मुलाकात के दौरान पार्टी प्रमुख सोनिया गांधी को अचानक से फोन मिला दिया। तब सोनिया गांधी ने पार्टी के कार्यकर्ताओं से बातचीत की। राहुल गांधी ने आई ओ सी ब्रिटेन टीम के सदस्यों से पार्टी से संबंधित मुद्दों पर चर्चा करने और उनके विचार सुनने के लिए शनिवार को उनके साथ बैठक की। आई ओ सी ब्रिटेन के प्रमुख कमल धालीवाल और टीम के अन्य सदस्यों ने बैठक में राहुल से पार्टी का अध्यक्ष बनने का आग्रह किया ताकि उनके नेतृत्व में कांग्रेस में सत्ता में आ सके। जी हां, आपको बता दें, माना जाता है कि विदेश कार्यकर्ताओं के साथ बैठक के दौरान राहुल गांधी ने अपना रुख दोहराया कि पार्टी भारत में वैचारिक लड़ाई रखने के लिए तैयार है। आई ओ सी ब्रिटेन के एक प्रवक्ता ने कहा कि उन्होंने कहा है कि हम किसी एक राजनीतिक संगठन से नहीं लड़ रहे, बल्कि एक नुकसानदेह विचारधारा के खिलाफ लड़ रहे हैं और देश के संस्थानों को बचाने के लिए लड़ रहे हैं। आई ओ सी तेलंगाना टीम के सदस्यों प्रवक-, प्रवक्ता सुधाकर गौड़ और महासचिव गंपा वेणुगोपाल ने दो हज़ार चौदह में पृथक तेलंगाना राज्य गठित करने के लिए पार्टी प्रमुख के प्रति आभार व्यक्त किया। सोनिया ने उनसे अगले साल होने वाले तेलंगाना विधानसभा चुनाव जीतने के लिए कड़ी मेहनत करने का आह्वान किया। बैठक में राहुल ने अपना रुख दोहराया कि पार्टी भारत में वैचारिक लड़ाई लड़ने को तैयार है। वह सोमवार को यह सांसदों से मुलाकात करेंगे और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के कॉर्पस क्रिस्टी कॉलेज में छात्रों से बातचीत करेंगे। Bureau report, I P N.